Hello welcome back traders, आप सभी का एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। ट्रेडर्स, अगर आप bank nifty, निफ्टी या फिर निफ्टी में ऑप्शन बाइंग करते हैं और इस चीज़ को लेकर परेशान है कि मुझे कौन सी strike price सिलेक्ट करना चाहिए ताकि मेरा प्रॉफिट ज़्यादा हो या फिर मैं ठीक ठाक प्रॉफिट कर सकूं बट लॉसेस बड़े ना करूं, तो इस वीडियो में उसका पूरा सॉल्यूशन मिलने वाला है। और मैं आपको अपना पर्सनल तरीका बताने वाला हूं जिससे आप मान लो दस पंद्रह सेकेंड में, मतलब आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा और आप बड़े आसानी से strike price सिलेक्ट कर लोगे और अपने ट्रेड पे आप ज़्यादा ध्यान देंगे बजाय कि strike price सिलेक्शन की। अभी अगर आप यूट्यूब में जाके बाकी वीडियोस देखोगे ना, तो एक दो वीडियोस को छोड़ के बाकी सारे वीडियोस में जो चीज़ें बताई गई हैं वो इंट्राडे ट्रेडर के काम की नहीं है। भाई जो आप मैक्सिमम वीडियोस देखते हो ना, I T M, O T M, A T M वाली, वो सारी पोजिशनल ट्रेडर के लिए। मतलब अगर आपको बाई आज करना है और आपको वीकली एक्सपायरी तक वेट करना है तो तो चीज़ें ठीक है कि भाई आप I T M by करो, क्यों ओ टी एम बाई करके रिस्क ले रहे हो, वो सारी चीज़ें अलग हैं। लेकिन अगर आप इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हो ना भाई, आपको दस मिनट में ट्रेड लेके एग्जिट करना है, तो कहाँ दस मिनट की बात है, कहाँ दो तीन दिन की बात है। तो आज हम इंट्राडे ट्रेडर के पर्सपेक्टिव से, इंट्राडे ऑप्शन बायर के पर्सपेक्टिव से ये बात करने वाले हैं कि आखिर हमें कौन से strike price को सिलेक्ट करना चाहिए। और मैं बड़ा ही सिंपल, केवल दो क्राइटेरिया है, केवल दो रूल्स के बेसिस पे आपको बताने वाला हूं और वीडियो के एंड में सिंपल बड़े ही आसान शब्दों में आपको मैं पूरा बता दूंगा कि किस दिन आईटीएम बाई करो, किस दिन ओटीएम बाई करो, किस दिन एटीएम आईटीएम जो भी बाई करना है आप कर लेना, ठीक है। तो ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है, मतलब इस समस्या को जो आपने अपने मन में पहाड़ बना लिया ना, ये नॉर्मल सी मामूली सी बात है, तो इसको जल्दी ख़त्म करने की और एकदम मतलब पूरा प्रिसाइज रखने की मैं कोशिश करूँगा। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो पूरा देखिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, पसंद आती है तो ही लाइक करिएगा। लेकिन अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है और आप ऑप्शन ट्रेडिंग के ऑप्शन ट्रेडिंग से रिलेटेड और चीज़ें सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आगे आने वाले जो भी मैं मेहनत से वीडियोज़ बनाता हूँ वो आप तक पहुँचे। क्योंकि मैं वीडियोज़ बना रहा हूँ, अपनी नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, वो आप तक नहीं पहुँचे तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका। चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा वक्त मैं आपका ज़ाया नहीं करूँगा। तो बेसिकली हमारे पास तीन तरह की ऑप्शन प्राइसेस होते हैं। एट द मनी होता है, फिर आउट ऑफ द मनी होता है और फिर इन द मनी होता है। हमारे पास दो तरीके के ऑप्शंस होते हैं जो एकदम बेसिक है, उनको बता लें। अगर आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाना है तो आप कॉल ऑप्शन बाई करते हो, जिसे हम सीई भी कहते हैं, और अगर आपको लग रहा है मार्केट नीचे गिरने वाला है तो हम पुट ऑप्शंस को परचेज करते हैं, जिसे हम पीई भी कहते हैं। तो कॉल और पुट दो तरीके के ऑप्शंस होते हैं। और अगर उनके स्ट्राइक प्राइसेस की बात करें या फिर उनके वैरायटी की बात करें तो हमारे पास कुल तीन यहाँ पर अलग-अलग strike price के ऑप्शंस देखने मिलते हैं। मान लो अगर bank nifty की बात करते हैं, bank nifty का जो स्पॉट प्राइस है, मैं आपको बड़े आसान शब्दों में समझा देता हूँ। स्पॉट प्राइस क्या होता है? स्पॉट प्राइस वो होता है जो करंट इंडेक्स का प्राइस चल रहा है। मान लो आप bank nifty इंडेक्स का चार्ट खोलते हो और वहाँ पर जो आपको प्राइस दिख रहा है वो चालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये का प्राइस आपको दिख रहा है, forty thousand three seventy five का।
तो यहाँ पर एटीएम, आईटीएम, ओटीएम कॉल्स और पुट्स कौन से होंगे, अब मैं आपको उसको डिस्कस करके यहाँ पर बता देता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन सा बाई करना यहाँ पर सही रहेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कॉल्स की। तो अगर मैं केवल कॉल की चर्चा करूँ यहाँ पर कि कौन सा कॉल मेरे लिए अच्छा रहेगा, तो इस सिचुएशन में चालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर चल रहा है, तो पहले आप इसको राउंड ऑफ करो। अगर आप इसको राउंड ऑफ करते हो तो आपके पास आता है चालीस हज़ार चार सौ और चालीस हज़ार तीन सौ। मतलब अगर आप इसको दोनों पार्ट में जाओगे, सौ सौ पॉइंट आपके ऊपर नीचे का निकालना है, तो अगर मैं सौ पॉइंट पीछे आता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, चालीस हज़ार तीन सौ मिलेगा। अगर मैं सौ पॉइंट ऊपर जाता हूँ तो मुझे चालीस हज़ार चार सौ मिलेगा। मतलब मैं राउंड ऑफ कर रहा हूँ, मतलब जो दोनों ऊपर नीचे के हंड्रेड्स में डिजिट्स हैं उनको राउंड ऑफ करके मैंने लिख लिया, तो मेरे पास तीन सौ और चार सौ की वैल्यू आ रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम ये कंसिडर करते हैं कि जो चालीस हज़ार तीन सौ का है, एक हम पीछे आ जाते हैं, ठीक है, कॉल बाई करते टाइम अगर मैं कॉल को बाई कर रहा हूँ तो मैं इन द मतलब अगर मान लो तीन सौ से ऊपर प्राइस चल रहा है तो मैं तीन सौ को कंसिडर करूंगा। तो ये जो चालीस हज़ार तीन सौ है ना, इसको हम एट द मनी मानते हैं। मतलब जो स्पॉट प्राइस चल रहा है, जो स्पॉट प्राइस चल रहा है वही मैंने बाई किया है, वही strike price अगर मैं परचेस करता हूँ तो वो मेरे लिए एट द मनी हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर आपके मैं लिखता हूँ इस जगह पर, तो एट द मनी हमारा क्या होगा, चालीस हज़ार तीन सौ की कॉल। अभी केवल कॉल की बात कर रहे हैं, ठीक है, स्पॉट प्राइस आप ध्यान रखना, इस स्पॉट प्राइस को आप ध्यान रखना, इसी के बेसिस पे हम पूरा डिस्कशन करने वाले हैं। तो हमारा एट द मनी हो गया, वो हो गया चालीस हज़ार तीन सौ। अब अगर आप इससे बाहर जाते हो, मतलब चालीस हज़ार तीन सौ से दूर की तरफ बढ़ते हो, जो कि है चालीस हज़ार चार सौ, तो चालीस हज़ार चार सौ या फिर इससे कितना भी ज़्यादा आप बाई करते हो, चालीस हज़ार चार सौ या फिर चालीस हज़ार चार सौ से ज़्यादा जो भी आप बाई करते हो वो सारा आउट ऑफ द मनी कहाता है। उसे हम मानते हैं कि यह out of the money strike price का ऑप्शन आपने परचेज किया है। तो चालीस हज़ार चार सौ या फिर इससे ज़्यादा आप जो भी बाई करते हैं वो आउट ऑफ द मनी होता है। और सिमिलरली अगर आप चालीस हज़ार तीन सौ के नीचे जाते हो, मतलब या फिर आप चालीस हज़ार दो सौ बाई कर रहे हो, चालीस हज़ार दो सौ की कॉल बाई कर रहे हो, या फिर आप इससे कम की कोई भी strike price की कॉल बाई करते हो, तो उसे हम इन द मनी कहते हैं। तो ये हो गया कॉल ऑप्शन का फंडा। मैं दोबारा कह देता हूँ, स्पॉट प्राइस है हमारा चालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर, फोर्टी थ्री सेवेंटी फाइव। तो फोर्टी थ्री सेवेंटी फाइव से ज़्यादा क्या होता है, राउंड नंबर जो है फोर्टी फोर हंड्रेड। तो चालीस हज़ार चार सौ, फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड से या फिर फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड या फिर इससे ज़्यादा आप जो भी बाई करते हो वो सब आउट ऑफ द मनी होती है। और चालीस हज़ार दो सौ, फोर्टी थाउजेंड टू हंड्रेड से कम जो भी आप बाई करते हो वो सारी इन द मनी होती है। और फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड है उसे हम एट द मनी करते हैं। अब हम थोड़ा पुट की बात कर लेते हैं कि अगर आपको भाई पुट बाई करना है यहाँ पर तो आपके लिए क्या सिचुएशंस रहेंगे। तो अगर आपको पुट बाई करना है तो जो एट द मनी है ना आपका वो ज़्यादा रहेगा, मतलब इस सिचुएशन में जो हमारा एट द मनी रहेगा वो चालीस हज़ार चार सौ रहेगा। ये मैं कैसे बोल रहा हूँ, आप सिंपल ये स्पॉट प्राइस रखना, ये आपका स्पॉट प्राइस हो गया। आप मेरी ये वाली एनालॉजी समझ लो, आपको समझ में आ जाएगा। आपको और बेसिक से मैं समझा देता हूँ। ये मान लो मेरा स्पॉट प्राइस है, ठीक है, ये मेरा स्पॉट प्राइस है और इसको मैंने यहाँ से हाफ हाफ में डिवाइड किया। इस तरफ मेरा कॉल है और इस तरफ मेरा यहाँ पर पुट है।
तो इस सिचुएशन में कॉल के टाइम पे अगर मैं इससे ऊपर कोई भी बाई कर रहा हूँ, इससे ऊपर अगर मैं कोई भी बाई कर रहा हूँ तो वो मेरे लिए ओटीएम है। मान लो ये स्पॉट प्राइस यहाँ पे चल रहा है 400 का, 40,400 मान लेते हैं, तो ऊपर के कौन से लेवल्स आएंगे, 500 हो गया, 600 हो गया, तो ये ओटीएम हो जाएगा। और ये यहाँ पर जो इसके नीचे बाई करता हूँ वो इन द मनी हो जाएगा। बट अगर इसी सिचुएशन में मैं यहाँ पर पुट बाई कर रहा हूँ तो पुट में अगर मैं ऊपर जाता हूँ ना, तो जो अगर मैं पुट में ऊपर जा रहा हूँ तो ये, ये मेरे लिए इन द मनी हो रहा है, और अगर मैं नीचे आता हूँ यहाँ पर तो ये मेरे लिए आउट ऑफ द मनी हो जा रहा है यहाँ पर। समझ रहे हो आप, उल्टा रहता है दोनों में सिचुएशन। तो ये बेसिक एनालॉजी है जिसकी मदद से आप समझ सकते हो। अब इस एग्जाम्पल में मैं ये रिपीट कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो एट द मनी होगा वो 40,400 होगा, और वैसा आप समझ ही गए होगे अब मैं आगे क्या कहने वाला हूँ। अगर इसमें आपको out of the money put buy करना है तो यहाँ पर 40,300 से मतलब जो 40,300 की strike price है वो, या फिर उससे कम आप कुछ भी बाई करो, 40,200 की पुट बाई करो, 40,400 की पुट बाई करो, 40,300, 40,400, 40,500, आप जितने की भी पुट बाई करते हो, मतलब मैं तो इस सिचुएशन में 40,300 से कम, यानी 40,200, 40,100 या 40,000 जितनी की भी आप पुट बाई करते हो वो सारी आउट ऑफ द मनी रहने वाली है। और 40,500 या फिर 40,500 या फिर उससे ज़्यादा आप जो भी बाई करते हो वो सारी हमारी इन द मनी रहने वाली है। तो आपको ये सिंपल चार्ट अगर दिमाग में रहेगा ना, ये सिंपल चार्ट अगर आपके दिमाग में रहेगा तो आपको पूरा फंडा क्लियर हो जाने वाला क्या है। और अगर मैं आपको एक सिंपल और एक सेंटेंस में समझा दूं ना, तो मान लो आप कॉल बाई करो या आप पुट बाई करो, आप जो भी बाई कर रहे हो, तो जो आपका टारगेट है ना, मान लो अगर आप कॉल बाई करते हो, मतलब आपका व्यू है bank nifty ऊपर जाएगा, तो अगर अभी bank nifty 40,200 चल रहा है, आपके हिसाब से bank nifty ऊपर जाना चाहिए, तो ऊपर कितना जाएगा, 40,300, मान लो 40,300 ज़्यादा है ना, तो ये 40,300 है, ये हो गया आपके लिए आउट ऑफ द मनी। तो जो आपका टारगेट रहता है वो generally out of the money रहता है, और जो टारगेट मतलब जो चीज़ पीछे छूट गई है वो इन द मनी रहती है हमेशा। और मान लो अगर आपने पुट बाई किया है तो पुट मतलब नीचे गिरेगा ना, तो अगर bank nifty 40,200 पर है तो नीचे कहाँ गिरेगा, 40,100 पर गिरेगा। तो जहां वो गिरने वाला है, जो आपका टारगेट है वो आउट ऑफ द मनी रहेगा, और जो पीछे है यानी 40,300, अब ऊपर तो वापस जाएगा नहीं, आपको नीचे गिराना है ना bank nifty को, तो ये हो गया आपके लिए इन द मनी। ये सिंपल एनालॉजी भी आप फॉलो करेंगे तो भी समझ में आ जाएगा। मैंने एक दो तीन तरीके से आपको समझा दिया कि भाई एटीएम, आईटीएम, ओटीएम होता क्या है। अब एग्जैक्टली बात करते हैं कि एज अ इंट्राडे ट्रेडर आपको कौन सी strike price सिलेक्ट करनी चाहिए। तो मैं आपको इस video में दो मेथड्स ऑफ सिलेक्शन बताने वाला हूं और आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरे लिए कौन सा सिलेक्शन मेथड सबसे अच्छा है। तो जो हमारा पहला सिलेक्शन मेथड है वो बेस्ड ऑन रिस्क मैनेजमेंट है। मतलब अगर आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट करने के लिए strike price सिलेक्ट करना है, या फिर मतलब आपने ये डिसाइड किया हुआ है कि मुझे कितना रिस्क लेना है, और फिर आप ये डिसाइड करना चाहते हो कि भाई मान लो मुझे हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस लेना है अगर एक ट्रेड में, तो अगर मैं 500 की strike price बाई करूंगा, 500 रुपये प्रीमियम पे कर दूंगा, तो, तो बहुत महंगा पड़ जाएगा ना मेरे लिए। तो आप रिस्क उतना ही लोगे ना जितना आप अफोर्ड कर सकोगे।
तो रिस्क मैनेजमेंट के पर्सपेक्टिव से अगर आपको strike price सिलेक्शन डिसाइड करना है तो मैं एक सिंपल शब्द में कहना चाहूँगा कि इंट्राडे ट्रेडिंग में जितना आपको रिस्क मैनेज करने के लिए प्रीमियम चाहिए, आप बस प्रीमियम पे फोकस करो कि भाई मुझे प्रीमियम कितना चाहिए। मान लो एक ट्रेड में, मान लो आपने आज फ्राइडे का दिन है, ठीक है, फ्राइडे का दिन है, तो फ्राइडे में आप देख रहे हो कि जो एट द मनी है वो यहाँ पर मुझे तीन सौ रुपये में मिल रही है और जो इन द मनी है वो मुझे यहाँ पर चार सौ रुपये में मिल रही है। मैं सिंपल रख रहा हूँ, डिफरेंस थोड़ा ज़्यादा होता है। और अगर वही मैं ओटीएम रख लेता हूँ, जो ओटीएम है वो मुझे यहाँ पर दो सौ रुपये में मिल रहा है। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको स्टॉप लॉस कितना लेना है। मान लो अगर आप तीन सौ रुपये की चीज़ बाई करते हो तो इसमें अगर आपका स्टॉप लॉस तीस रुपये का बैठता है, तो यहाँ पर अगर आप चार सौ की चीज़ बाई कर रहे हो ना, तो इस चार सौ में जो आपका स्टॉप लॉस बैठेगा वो लगभग आपका अड़तीस रुपये के आसपास बैठेगा। और अगर आप वहीं दो रुपये की चीज़ बाई कर रहे हो तो यहाँ पर आपका जो स्टॉप लॉस है वो लगभग बाईस रुपये के आसपास बैठेगा। तो आप सोचो अगर आपको स्टॉप लॉस कम लेना है तो आप ओटीएम बाई कर लो बिना झिझके। बहुत लोग यूट्यूब में कहते हैं कि ओटीएम मत बाई करो, मत बाई करो। ओटीएम बाई करना गलत नहीं है। मैं आपको अभी जो बात बताने जा रहा हूँ वो हो सकता है इस वीडियो की सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हो, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। जो ओटीएम होते हैं ना, ओटीएम मतलब out of the money options होते हैं। एक शब्द में कहूँ ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव मतलब मान लो अगर bank nifty में हज़ार पॉइंट, हज़ार नहीं हम सौ पॉइंट मानते हैं, मान लो अगर bank nifty सौ पॉइंट ऊपर जाता है, ठीक है, अगर bank nifty सौ पॉइंट ऊपर जा रहा है तो जो ओटीएम की strike price है ना वो अगर मान लो बीस परसेंट इंक्रीज होती है, परसेंटेज की बात कर रहा हूँ मैं, रुपए की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर ओटीएम बीस परसेंटेज इंक्रीज होता है तो जो हमारा एट एटीएम रहेगा ना वो करीब सोलह से सत्रह परसेंट का इंक्रीज करेगा। उसमें जो इंक्रीज आएगा वो सोलह से सत्रह परसेंट का आएगा। और जो in the money strike price रहती है उसमें जो इंक्रीज आएगा, मैं परसेंटेज वाइज बात कर रहा हूँ, वो लगभग चौदह से पंद्रह परसेंट या फिर तेरह से चौदह परसेंट के आसपास का ही इंक्रीज देखने को मिलेगा। इसको हम तेरह से चौदह लिखें तो ज़्यादा सही रहेगा, थर्टीन टू फोर्टीन परसेंट का ही इंक्रीज हमें देखने को मिलेगा। तो आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होगे कि ओटीएम की जो strike price है ना वो सबसे ज़्यादा मूव करती है। तो मतलब अगर परसेंटेज वाइज देखा जाए, मान लो आपको एक लाख रुपए लगाने हैं, तो आपको आपने डिसाइड कर लिया मुझे एक लाख बाई करना है, अब एक लाख में जितनी क्वांटिटी मिले मैं खरीद लूंगा, तो एक लाख में तो आपको ओटीएम का प्रीमियम सस्ता है तो सबसे ज़्यादा ओटीएम मिलेगा ना, क्योंकि इसका प्रीमियम सस्ता है। तो अगर आप फिक्स्ड कैपिटल इन्वेस्ट करते हो तो सबसे ज़्यादा रिटर्न और सबसे ज़्यादा रिस्क हमेशा ओटीएम में रहता है। तो अगर आप एक लाख रुपए लगाते हो तो एक लाख रुपए लगा के अगर ओटीएम बाई करते हो ना तो आपको ज़्यादा क्वांटिटी मिलेगी और इसमें आपका बीस हज़ार रुपए तक का नुकसान और फायदा दोनों हो सकता है। तो ऐसा कोई एक गेम नहीं खेला जाता कि अगर आप इन द मनी खरीदते हो तो फायदा आपका बहुत होगा, नुकसान आपका बहुत कम होगा, ऐसा कभी नहीं होता है। तो अगर आप रिस्क मैनेजमेंट के लिए, इसलिए मैं पहले भी कर रहा हूँ, अगर रिस्क मैनेजमेंट के लिए आप बाई करना चाहते हो ना तो strike price भूल जाओ, प्रीमियम देखो खाली। बस एक बात ध्यान रखना कि अगर आप ओटीएम बाई कर रहे हो तभी आप एक चीज़ नोटिस किए, यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ दिखाई है, इस जगह पे अगर आप गौर से देखोगे मैंने यहाँ पे 300 में 30 रुपए का स्टॉप लॉस बताया है। 30 रुपए मतलब लगभग 10% का स्टॉप लॉस होता है। पर अगर 200 में 22 रुपए आप जाते हो तो लगभग 11 से 12% रुपए का स्टॉप लॉस है, और 400 में 38 मतलब लगभग 9% या 8% रुपए का स्टॉप लॉस बैठ रहा है। तो हमेशा जो ओटीएम होता है उसमें नफा नुकसान दोनों बहुत ज़्यादा होता है, रिस्क और रिवॉर्ड दोनों बहुत ज़्यादा होता है। बट अगर हम प्रॉपर कैलकुलेट करें कि भाई मुझे एक ही लॉट बाई करना है, तो अगर आपकी क्वांटिटी फिक्स है ना, तो मतलब आप अगर ओटीएम बाई करते हो तो सबसे कम रिस्क उसमें आपको देखने को मिलता है। तो इसीलिए अगर आपको रिस्क मैनेजमेंट करना है, अपना बड़ा रिस्क नहीं लेना है, तो आप ओटीएम खरीदो बिंदास, बिना डरे, आपको मार्केट में बड़ी मूवमेंट्स मिलेगी। अगर आपको मेरी बात पे विश्वास नहीं है ना तो आप दोनों चार्ट खोल लेना, एटीएम और आईटीएम का, आपको ये परसेंटेज डिफरेंस वहां पर दिख जाएगा। तो वो परसेंटेज डिफरेंस देख के आपको रियलाइज हो जाएगा कि जो ओटीएम होती है बस वो ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो मार्केट आपके फेवर में गया तो आप पैसा भी ज़्यादा कमाओगे परसेंटेज वाइज, ठीक है। प्रीमियम सस्ता है तो इसलिए आपको भले ही प्रॉफिट कम दिखे, बस परसेंटेज वाइज आपका प्रॉफिट ज़्यादा होने वाला है। तो ये हमारा पहला फंडा हो गया रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से। तो रिस्क मैनेजमेंट के लिए कभी ये मत देखा करो एटीएम ओटीएम आईटीएम, जितना रिस्क आपको सही लगे आप वो strike price बाई कर सकते हो। अब आते हैं सेकंड मेथड की तरफ से। अब सेकंड केस हमारा ये है कि भाई मुझे रिस्क मैनेजमेंट की कोई चिंता नहीं है, मैं 500 का भी ऑप्शन प्राइस, मैं 500 का भी प्रीमियम खरीद के इतना रिस्क भी झेल सकता हूँ, तो मेरे लिए रिस्क की कोई चिंता नहीं है। मैंने अपनी क्वांटिटी बहुत कम कर रखी है, मेरा रिस्क एपेटाइट बढ़ा है। तो अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हो तो मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, या फिर आप एट द मनी बाई करो या फिर आप hundred rupees in the money पे बाई कर लो, बस सिंपल फंडा यही है। या फिर एट द मनी मतलब जैसे मैंने आपको ऊपर केस में समझाया है ना, क्या समझाया मैंने कि अगर यहाँ पर निफ्टी बैंक जो है हमारा 40,375 चल रहा है तो एट द मनी क्या होगा, एट द मनी कॉल होगी चालीस तीन सौ, एट द मनी पुट होगा चालीस चार सौ का। तो या फिर आप ये एट द मनी की कॉल पुट खरीद लो या फिर सौ रुपये या दो सौ रुपये इन द मनी खरीद लो। मतलब एट द मनी खरीदने से ये रहता है कि लॉस भी ज़्यादा नहीं होता है, तो आपको रिस्क मैनेजमेंट की कोई चिंता तो है नहीं, तो परसेंटेज वाइज आप सेफ रहोगे। यहाँ पे ना आपको बड़ा ज़्यादा फायदा मिलेगा ना आपको बड़ा ज़्यादा लॉस होने वाला है। परसेंटेज वाइज, प्रीमियम वाइज तो आपको बड़ा स्टॉप लॉस देना ही पड़ेगा, बट क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट आपके लिए चिंता नहीं है तो आप यही काम कर सकते हो और बेझिझक होकर कर सकते हो। ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। एटीएम आईटीएम आप कोई भी बाई करना कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है। भाई अगर आपका ट्रेड गलत होगा ना, bank nifty <laughs> ऊपर जाएगा तो आप एटीएम में भी पैसा कमाओगे, आईटीएम में भी पैसा कमाओगे, और bank nifty नीचे आ रहा है आप एटीएम में भी पैसा गंवा दोगे, आईटीएम में भी पैसा गंवाने वाले हो, तो खास फर्क नहीं पड़ता। ट्रेड पे ध्यान दीजिए ना कि strike price सिलेक्शन पे। मैं अब तक इस टॉपिक पे वीडियो इसीलिए नहीं बना रहा था क्योंकि मेरे लिए बड़ी टॉपिक, बड़ा टॉपिक था ही नहीं। जो भी समझ में आ रहा बाई करो, प्रीमियम कम बाई करना है कम करो, ज़्यादा करना है ज़्यादा करो। मैं तो रिस्क मैनेजमेंट वाला तरीका बहुत पहले से फॉलो करते हुए आ रहा हूँ, तो मैं वही चीज़ें मानता हूँ कि इसमें ज़्यादा ध्यान ना लगा के अगर हम ट्रेड पे ध्यान दें ज़्यादा तो हमारे लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। आई होप इस वीडियो से आपको क्लैरिटी मिल गई होगी।
एक चीज़ बस बता दे रहा हूँ कि ये जो प्रीमियम्स होते हैं ना वो डीके होते रहते हैं, तो जो डीके होना है वो एक्सपायरी के दिन थोड़ा ज़्यादा डीके हो जाता है, फास्ट डीके हो जाता है, और एक ज़ीरो होने का डर भी रहता है। तो जो ज़ीरो होने का डर रहता है ना वो एक्सपायरी के दिन रहता है। तो मान लो थर्सडे को आप ट्रेड कर रहे हो और आप ट्रेड बारह बजे के बाद ले रहे हो, तो कोशिश करना इन द मनी बाई करना। बारह साढ़े बारह बजे के बाद अगर ट्रेड कर रहे हो तो इन द मनी बाई करना, बाकी कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं, आप कुछ भी करो। तो आई होप इस वीडियो से आपको क्लैरिटी मिलेगी, कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको पढ़ाने का तरीका पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आप बिगिनर हैं और एडवांस ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें जैसे मैंने आपको बताया ना, इसमें सारे कॉन्सेप्ट्स डिटेल में डिस्कस किए, मतलब एक कंटेंट मैंने यहाँ पर डिस्कस किया, बट अगर आप इसके मॉड्यूल्स में जाके देखते हो ये लगभग तीस घंटे का कोर्स है जिसमें आपको सौ से ज़्यादा वीडियोज़ मिलती हैं। एक साल तक आपको लाइव मेंटरशिप मिलती है, live mentorship in the sense कि वीकेंड्स में आपकी लाइव डाउट क्लासेस होती हैं, आपको एक Telegram Channel का एक्सेस मिलता है जिसमें आप डिस्कशन कर सकते हो, प्लस एक प्रीमियम Telegram Channel का भी एक्सेस मिलता है। और उससे भी बड़ी बात यह है कि सारी चीज़ बेसिक से लेके इन डेप्थ, मतलब पूरा डिटेल में घुस के बेसिक से एडवांस सब चीज़ कवर की गई है। कैंडल स्टिक से लेके अगर आप ऊपर जाके देखोगे रिस्क मैनेजमेंट तक सब कुछ कवर्ड है, psychology, capital management, trading system, bank nifty और निफ्टी के ऑप्शन बाइंग सेटअप्स, मेरी पर्सनल स्ट्रैटेजी, सब कुछ इसमें आपको मिलेगी। तो आप चाहो तो जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी मेरी तरफ से इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट।